हिजाब कॉंट्रवर्सी, पूरे देश में आजकल इसी की बात है, जिसके बारे में हाई कोर्ट का भी तक कोई भी फैसला नहीं आया है आज जानेंगे कि हिजाब कॉंट्रवर्सी आखिर है क्या, इसकी शुरुवात कहां से हुई थी तो चली जल्दी शुरू करते हैं, आज की वीडियो मैं हूँ, साहिल व्यास, आपका स्वागत है 3D मीडिया में हिजाब कॉंट्रवर्सी की शुरुवात हुई करनाटक के उडूपी डिस्ट्रिक्ट से अक्टोबर 2021 में, गर्नमेंट P.U. कॉलीज में कुछ शात्राओं ने हिजाब पहनने की मांगी इसके बाद 31 दिसंबर को 6 शात्राओं को हिजाब पहनने की वज़ा से कॉलीज में नहीं जाने दिया गया और उन छात्राओं ने कॉलिज के बाहर ही प्रदर्शन शुरू कर दिया कॉलिज प्रशासन ने 19 जनवरी 2022 को छात्राओं उनके माता पिता और अधिकारियों के साथ मीटिंग की दे लेकिन इस बैठर का कोई परिणाम नहीं निकला था उडुपी के विधायक रगुपती भट ने कहा कि जो छात्राओं बिना हिजाद के स्कूल नहीं आ सकती वो ओनलाइन पढ़ाई करे तीन फरवरी को प्यू कॉलिज में हिजाब पहन कराने मेली छात्राओं को फिर से रोका गया इसके बाद राहूल गांदी भी इनके समर्थन में आये और छात्राओं ने करनाटक हाई कोड का धरवाजा कटकटाया पाच फरवरी को राजे सरकार ने करनाटक एजुकेशन एक्ट 1983 की धारा 133 लागुगर दी इसके अनुसार सबी स्टूडेंट्स के लिए कॉलिज में तैय उनिफोर्म पहन कर आना अनिवारे कर दिया ये आदेश गवर्नेंट और प्राइवेट दोनों कॉलिजों के लिए अनिवारे कर दिया गया और कई पॉलिटिकल पार्टीज ने इस फैसले की अलोचना भी की आठ फरवरी को इस विबाद ने हिंसक रूप ले लिया कई जगों से पत्थराव की खबरे सामने आई शीव मोगा का एक वीडियो सामने आया जिसमें एक कॉलिज स्टूडेंट तिरंगे के पॉल पर भगवा जंडा लगा रहा थै मांडिया में बुर्का पहने एक लड़की के साथ बुरा ब्यावार किया गया फिलहाल यह मामला हाई कोर्ट में है इसके बाद उडूबी के MGM कोलिज में हिजाब और भगवा के लड़ाई शुरू हुए कुछ स्टूडेंट्स हिजाब पहन कर कोली जाए और कुछ भगवा पकड़ी और शॉल्डा कर कोली जाए आठ फरवरी को हाई कोर्ट ने पहली सुनवाई की CM बसवराज ने स्टेट के सभी हाई स्कूल्स और कॉलिजों को तीन दिन के लिए बंद करने का ओर्डर दिया उन्होंने सभी स्टूडेंट्स और मैनेजमेंट से शांती बनाए रखने के अपीजी हिजाब कॉंट्रोवर्सी का मामला शुक्रवार 11 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट भी पोचा लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की तुरंट सुनवाई से इंकार कर दिया उन्होंने कहा कि इस मामले की सुनवाई उचित समय पर की जाएगी इस मामले के बढ़ने पर CM बसवराज और Secondary Education Minister नागेश ने Advocate General के साथ मीटिंग की इसके बाद मंतरी नागेश ने कहा कि मामला पहले ही हाई कोर्ट में है और सरकार फैसले का इंजार कर रही है तब तक सभी स्कूल्स और कॉलीजों को अपने यूनिफर्म कोर्ट फॉलो करना होगा जहां से इस विवाद की शुरुआत हुई महां की प्रिंसिपल ने मीडिया को बताया कि लड़किया कैमपस में हिजाब पहन सकती है लेकिन क्लासरूम में नहीं उन्होंने दावा किया कि लड़किया पहले भी क्लास में आने के बाद हिजाब और बुर्का हटाती रही है इस मामले में विधायक और कॉलिज चेर्में ने कहा कि जो लड़किया कॉलीज के बाहर बैटकर हिजाब के लिए प्रोटेस्ट कर रही है वो college छोड़ कर जा सकती है और उन्हें किसी ऐसे college में एडिविशन ले लेना चाहिए जहां पर uniform के साथ हिजाब पहनने की permission में हमारे rules clear है कि उन्हें आगे भी हिजाब पहन कर class में पैठने की permission नहीं मिलेगी Udupi college में प्रदर्शन कर रही चाहतराओं का कहना है कि college में बीते साल हिंदू त्योहार मनाए गए थे हिंदू लड़कियों को बिंदी लगाने से नहीं रोका जाता है तो फिर मुस्लिम लड़कियों को हिजाब पहनने से क्यों रोका जा रहा है इन स्टूडेंट्स का कहना है कि दो महीने में इनके एक्जाम शुरू हो जाएंगे इन्हें उसकी भी तैयारिया करनी है लेकिन फिलहाल तो इन्हें पढ़ाई करने से ही रोका जा रहा है करनाटक में हिजाब पहनने को लेकर ये विबाद कोई नया नहीं है 2009 में बंटवाल के SVS कॉलिज में ऐसा मामला सामने आया था इसके बाद 2016 में बिलारे के डॉक्टर शिवराम कराद गर्नमेंट कॉलिज में भी हिजाब को लेकर विबाद हुआ था 2018 में सेंट एग्रेस कॉलिज में बवाल हुआ था करनाटक में कॉलिज बुधवार को हैवे पुलिस कबर के साथ फिर से खोले गए और ओफिसर्स में हिजाब पहने चात्राओं की एंट्री से इंकार कर दिया करनाटक हाई कोट में कल हुई सुनवाई में सीनियर काउंसिल रवी वर्मा कुमार ने कहा कि Education Act के according अगर हिजाब पर बैन लगाने को लेकर कोई रूल आना है तो इसके बारे में पेरेंट्स को कम से कम एक साल पहले ही बताना चाहिए उन्होंने आगे कहा कि सरकार सिरफ हिजाब पर इस सवाल क्यों उठा रही है चूडी पैने हिंदू लड़किया और क्रोस पैने क्रिस्टिन लड़कियों को बाहर नहीं बेजा जाता है हिजाब कॉंट्रवर्सी को लेकर करनाटक हाई कोर्ट में रोजनाई फैसले देखने को मिल रहे है पर देखना ये होगा कि आप फैसला किसके पक्ष में होगा और क्या ये क्राइड डिसिजन होगा क्योंकि रिलिजिस चीजे तो बात की बात है अगर सुडेंस कोलिज टाइम में ही पढ़ाई को छोड़कर इन बातों पर ध्यान देंगे तो उनके फ्यूचर क्या ही होगा और इसी के साथ-साथ ये बाते भी सामने आ रही है कि ये मुद्य सरकार द्वारा ही उठाये जाते है ताकि पब्लिक का ध्यार राजनितिक गती विदियों से हटा कर इन मुद्दों पर बढ़काया सके आप इस बात से कहां तक सायम आते है दीचे कमेंट बोक्स में बताईए फिर हाजिर होंगे इस न्यूज के कब डेट के साथ में हो साहिल ग्रास साहिली बोक्स